हेलो गाईज कैसे हैं आप सब आज मैं बताऊंगे आपको रोटियां फ्रेस रखने का कवर कैसे बनाते हैं और ये लिए मैंने फॉम फॉम पॉम ये प्लेट रखके गोल कटिंग करेंगे इसकी इसको बिल्कुल गोल रखना है ने इस पर निशान लगा दिया था प्लेट से अब इसकी कटिंग करेंगे ये हमारी कटिंग हो चुकिए अब हम कपड़े को रखेंगे इस चाहिए इसके नीचे वह इसको उपर रखे कटिंग कर लेंगे कपड़े की विया से गोल लाई लेंगे और इसके बाद इसकी सिलाई करेंगे इह देखे यहां हम सिलाई लगाएंगे ऐसे सिलाई लगालेंगे तो इसकी गोला अपने अपर आ जाएगी वह इसके थोड़ा सा पाई पे निकाल देंगे फिर अपने आप इया गोल लगने लगेगी क्योंकि वो कुरम इसके अंदर जो फोम डली वे वो टाइट होती है उसके वज़े से इसकी सेप अपने आप आ जाएगी और इसके स्टिचिंग से हम इसकी यह बोक्स बनाएंगे लाइनिंग बना ली पहले तो हमने फेश की बोक्स बन जाएंगे यह हमने कपड़ा लिया है पाइपी निकालने के लिए यह उरे पट्टी ली थे हमने क्योंकि इस पे सिद्धी पट्टी की सेप नहीं आएगी इसलिए उरे पट्टी लेने होती है गोलाई में अब दीखे यह हमारी पट्टी लग चुकी है अब हम इसको फॉल्ड करके इसकी स्टिच करेंगे कि यह हमारी शिलाई हो चुकी देखे अपने आपस की गोलाई आगी क्योंकि इसमें जो अंदर फॉम डालते हैं वह टाइट होती है उसकी वज़ेसे इसकी गोलाई आजाती है कपड़ी को गोल रखने की ज़रूरत नहीं होती लेकिन फॉम के वज़ेसे इसकी गोलाई आ ज कर दो चूब झान आजा आजा है झाल सकी ज़रूरत नहीं होती दो रखने की ज़रूरत नहीं होती है